जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Ukraine ने रशिया की कैपिटल मॉस्को में काफी भीषण ड्रोन हमले कर दिए हैं, जिससे कि रशिया में अब उथल पुथल आपकी मच गई है। रशिया ukraine war को 2.5 साल हो चुके हैं और अब ukraine रशिया के टेरिटरीज में पेनिट्रेट करता जा रहा है। तो चलिए जानते हैं कि किस प्रकार से इन हमलों का जवाब रशिया देगा और अभी के ताज़ा हालात क्या हैं। हम जानते हैं कि रशिया ukraine का वॉर 2022 फरवरी से चलता आ रहा है, जहां पर रशिया की फोर्सेस काफ़ी एडवांस हुई भी हैं, लेकिन अभी हाल में ukraine के द्वारा रशिया के एक टेरिटरी में, जिसको खुर्स कहा जाता है, वहां पर उन्होंने इन्वेड कर लिया है अपने 1000 सोल्जर्स के साथ। और अब हाल ही में यानी कि 20 अगस्त की नाइट को उन्होंने काफ़ी भीषण ड्रोन हमला रशिया की कैपिटल मॉस्को की तरफ किया हुआ है। रशिया की कैपिटल मॉस्को में हम सभी जानते हैं कि Kremlin टावर है और वहां से महज 24 माइल्स की दूरी पर जो है रशिया के द्वारा इन ड्रोन्स को डिटेक्ट किया गया, लेकिन तब तक ये जो है ड्रोन्स आपके बिल्डिंग्स में ये भारी तबाही मचा हुए थे। कुछ लोगों के घायल होने की आपकी न्यूज़ भी आ रही है। वैसे ukraine चाहता था कि इन ड्रोन्स को जो हम सीधा Kremlin टावर की तरफ आपका ले जा पाएँ, और यही कोशिश उन्होंने पिछले साल भी की थी, लेकिन उन कोशिश को नाकाम कर दिया गया था। अब रशिया को देखना होगा कि अगर इस प्रकार के ड्रोन्स उनके कैपिटल में इतने पास तक आ पा रहे हैं, तो इसका अर्थ ये है कि रशिया का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो कहीं ना कहीं फेल्योर है और वो उतना सक्षम नहीं हो पा रहा है कि वो इतने ड्रोन्स को आपका डिटेक्ट करके न्यूट्रलाइज कर सके। अगर हम एयर डिफेंस सिस्टम देखें तो इसराइल का काफ़ी बेहतरीन है। रशिया के पास भी S-300, S-400 defence system है। इसमें बताया गया है कि the 3 attack drones heading towards Moscow were down over the city of Podolsk in the Moscow region, ना मॉस्को के मेयर सर्जई के द्वारा आपका कहा गया है। लेकिन अगर ड्रोन्स इतने अंदर तक आ जा रहे हैं रशिया के, वो भी कैपिटल सिटी की तरफ, तो ये काफ़ी चिंताजनक बात रशिया के लिए है। रशिया की स्टेट न्यूज एजेंसी जिसका नाम RIA है, उन्होंने कहा कि the 2 drones were destroyed over the Tula region which borders the Moscow region to its north. तो मॉस्को के अगर उस रीजन तक यानी कि बॉर्डर क्षेत्र तक आ रहा है तो ये रशिया के लिए काफ़ी आपका हम कह सकते हैं कि चिंताजनक खबर है। यहाँ पर स्पॉट्स भी हमले के बताए गए हैं कि कहां कहां पर रशिया के टेरिटरी में ukraine के द्वारा ड्रोन्स आपके भेजे गए और वहां पर हमला किया गया है। ये निश्चित है कि अभी पिछले 2 महीने में ukraine ऑफेंसिव रहा है और ukraine के द्वारा अब रशिया के टेरिटरीज में जाकर वो हमला कर रहे हैं, उनकी टेरिटरीज को कैप्चर कर रहे हैं और उनके सिटी, कैपिटल सिटी की तरफ जो है ड्रोन अटैक्स करके रशिया को चुनौती देना चाहते हैं। और हम जानते हैं कि ukraine को कौन मदद कर रहा है, यूरोपियन नेशंस और अमेरिका। और नाटो भी अपनी पूरी स्ट्रेटजी ukraine की तरफ लगा रहा है कि ukraine के कीव में किसी भी प्रकार से रशिया की फोर्सेस इंटर ना कर सके। नवंबर 2024 में अमेरिका में इलेक्शंस हैं, जहां पर देखा जाएगा कि कौन सी पार्टी आपकी जीतती है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगर मैं सत्ता में आता हूं तो विद इन 24 our मैं इस युद्ध को रोक दूंगा। Kyiv has increasingly targeted Russia's energy infrastructure since the conflict onset in 2022, labeling these actions as fair retaliation for Russian strikes on Ukrainians' own energy facility. तो दोनों एक दूसरे के एनर्जी फैसिलिटी के ऊपर आपका हमला कर रहे हैं। एनर्जी फैसिलिटी के ऊपर हमला इसलिए किया जाता है जिससे कि अगर किसी देश का एनर्जी फैसिलिटी में मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, सिविल न्यूक्लियर पावर प्लांट है ना, वैसे सिविल न्यूक्लियर पावर प्लांट को वो हमला नहीं करेंगे, नहीं तो आपके न्यूक्लियर वॉर का खतरा काफ़ी मंडराने लगेगा। तो इस प्रकार की जो एनर्जी फैसिलिटीज़ होती हैं उसको डिस्ट्रॉय कोई भी देश आपका करना चाहता है। Ukrainian forces struck the position of a Russian S-300 air defense system near the Novosibirsk in Russia's overnight on August 21, the General Staff of Ukraine Armed Forces reported. तो उन्होंने रशियन 300 एयर डिफेंस सिस्टम को भी आपका रोक के रखा हुआ है और रशिया के जनरल्स के द्वारा कहा गया है कि explosion were observed at targeted areas, the accuracy of the strike is being determined. वैसे तो रशिया ने अमेरिका का जो पैट्रियट डिफेंस सिस्टम है जहां जो ukraine में लगा हुआ है उसको भी ध्वस्त कर दिया है। तो दोनों देश एक दूसरे का सामना कर रहे हैं। इसी बीच 23 अगस्त को भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी पोलैंड और ukraine की यात्रा पर अब रवाना हो गए हैं, जहां पर वो ukraine में ukraine के प्रेसिडेंट जेलेंस्की के साथ मुलाकात करेंगे। और ये मुलाकात काफ़ी अहम होने वाली है क्योंकि अभी एक महीना पहले ही हमारे प्रधानमंत्री रशिया गए थे और रशिया से उन्होंने काफ़ी बड़ी बड़ी डील्स आपकी की हुई थी। तो भारत को जो बैलेंसिंग एक्ट चल रहा है, रशिया को भी भारत आपका ले रहा है, यूरोपियन यूनियन को भी, अमेरिका को भी साथ लेने की कोशिश कर रहा है, जिससे कि भारत एक मिक्स फीलिंग जो है डेवलप कर सके। और भारत यूक्रेनियन प्रेसिडेंट से ज़रूर कहेगा कि देखिए हम खुद चाहते हैं कि ये युद्ध रुके, लेकिन भारत ये भी कहेगा कि युद्ध को रोकना हमारे हाथ में नहीं है। युद्ध को रोकने के लिए सभी देशों को एक साथ आना पड़ेगा। और हम जानते हैं कि यूरोपियन यूनियन और अमेरिका के द्वारा ukraine के कंधे पर बंदूक रख के चला दी गई है, तो ukraine को चाहिए कि वो अपने कंधे से उनकी बंदूक को हटाए और एक बार फिर से नॉर्मलाइज सब चीज़ें करें, क्योंकि जितनी बातचीत से चीज़ें आसान होंगी उतना और से युद्ध से आपकी बिल्कुल भी नहीं होंगी। और अगर ukraine और ukraine की जो अभी की प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो वेस्टर्न इन्फ्लुएंस में कार्य करेगी तो वेस्टर्न नेशंस जो है ukraine को उन्होंने बर्बाद तो कर ही दिया है, वो और भी भविष्य में कहीं का उसको नहीं छोड़ेंगे। तो जैसे ही हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ukraine के प्रेसिडेंट से मिलते हैं और जो भी उसमें बायलैटरल मीटिंग्स में बातें आती हैं उसको हम आपसे साझा जरूर करेंगे। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। These are the courses running with SSB crack exam bundle series सभी कोर्सेज के अवेलेबल हैं। वो और 10 कोड का यूज़ करें जिससे कि कोर्सेज में एडमिशन लेते वक्त आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट मिल जाए। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSB crack exams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।